चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं इनपुट डिवाइसेस के बारे में। इनपुट डिवाइसेस होती क्या है आपको पता होगा। जैसे कि आपको पता है, देखिए कंप्यूटर, और कंप्यूटर के अंतर्गत जो है हमको तीन चीज़ें देखने को मिलती है। एक तो इनपुट देखने को मिलता है, एक मिलता है प्रोसेस और एक मिलता है आउटपुट। तो इनपुट डिवाइस वह होती है जिसमें, जिसके सहायता से यूज़र जो है निर्देश देता है कंप्यूटर को, ताकि वो काम कर सके, प्रोसेस कर सके और आउटपुट के रूप में वो जो है जो भी परिणाम है वो प्रदान कर सके। तो यहाँ पे इनपुट डिवाइस की बात करें, देखिए हम कौन-कौन से इनपुट डिवाइसेस के बारे में देखेंगे। जैसे Keyboard है, mouse है, Joystick है, इसके अलावा देखें लाइट पेन है, ट्रैक बॉल है, Scanner, ग्राफिक्स टैबलेट जो पेन टैबलेट होता है जिसकी सहायता से मैं अभी आपको लिखकर यहाँ दिखा रहा हूँ, माइक्रोफोन है, मैग्नेटिक इंक का कैरेक्टर रीडर या कार्ड, इसको जो है कैरेक्टर रीडर यहाँ पे बोल सकते हैं, जो कि हम देखें एम आई सी आर शॉर्ट में इसको बोला जाता है। एम आई सी आर मतलब यहाँ पे जो bank में जो चेक और डी डी में जो नंबर्स होते हैं मैग्नेटिक रूप में वो छपे होते हैं, उनको रीड करने के लिए उपयोग में आता है। ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर जिसमें कंप्यूटर में जो है पहले से फॉर्मेट बने होते हैं और इसकी सहायता से जो है उसको मैच करता है ये। बार कोड रीडर, कोई भी प्रोडक्ट है, मॉल, शॉपिंग मॉल है या कहीं पे भी आप देखेंगे तो बार कोड रीडर आपको देखने को मिलेगा। ओ बी सी आर जो है ऑप्टिकल बार कोड रीडर, ठीक है। उसके बाद देखें तो ऑप्टिकल मार्क रीडर, जो परीक्षा में जो ओ एम आर सीट होती है, चार में से एक गोला को काले करना होता है, उस प्रकार की सीट को रीड करने का काम होता है। ए टी एम होता है, टच स्क्रीन होती है, फिंगरप्रिंट Scanner होता है, आई Scanner. तो ये सभी जो इनपुट डिवाइसेस के रूप में यहाँ देखने को मिलते हैं। तो हम सबसे पहले बात करेंगे Keyboard के बारे में। Keyboard होती क्या है? Keyboard का मतलब होता है एक टाइपिंग इनपुट डिवाइस है ये, और सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी में इसको रखा गया था। जैसे हम अगर बात करें डॉस की, सबसे पहला ऑपरेटिंग सिस्टम आया था डॉस। डॉस में आपको पता है सी you I use होता था, कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस। तो यहाँ पे सबसे प्राइमरी रूप से अगर इनपुट डिवाइस की बात करें तो Keyboard ही आपको देखने को मिलती थी, जो कि कुछ इस, इस फॉर्मेट में देखने को मिलती है। अलग अलग प्रकार के यहाँ फॉर्मेट थोड़े देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्वालिटी Keyboard है ये। तो यहाँ पे हम देखें तो ये जो है इसमें लगभग 100 के आसपास, 100, 103, 106, 109 इस प्रकार की की देखने को मिलती है। आप किसी से ऐसा झगड़ा नहीं कर सकते कि आपको कंफर्म पता है कि 109 की होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं बोल सकते, क्योंकि की जो है Keyboard के अनुसार यहाँ पर चेंज होते रहते हैं। किसी मल्टीमीडिया की जोड़ गए तो वो उसमें ज़्यादा हो जाती है, किसी मल्टीमीडिया की नहीं है तो ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। मिनी Keyboard भी आती है, जैसे लैपटॉप की Keyboard की बात करें तो 86 85 के आसपास की देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से की यहाँ देख सकते हैं आप। तो Keyboard आप देख सकते हैं टाइपिंग इनपुट डिवाइस एक प्रकार पेरी पेरिफेरल इसको बोल सकते हैं, और ये टाइपराइटर की तरह देखने देखने योग्य यहाँ पर देखता है, ठीक है। Keyboard को टेक्स्ट और कैरेक्टर को इनपुट करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, और भौतिक रूप से कंप्यूटर का Keyboard भी जो है आयताकार होता है, और इसमें लगभग 108 की जो है देखने को मिलती हैं, जो कि अलग-अलग श्रेणियों में यहाँ डिवाइड की गई है। जैसे कि आप यहाँ देखें तो आपको जो Keyboard है, देखिए यहाँ पे अल्फ़ाबेट की देखने को मिलती है। अल्फ़ाबेट की का मतलब होता है ए से लेकर जेड तक, ठीक है।
और नंबर्स की अगर देखें तो नंबर्स की आपको देखने को मिलती है जीरो से लेकर नाइन तक। अच्छा, अल्फ़ाबेट की के ऊपर ही एक जीरो से नाइन तक होती है, अल्फ़ा न्यूमेरिक की के अंतर्गत ही शामिल की जाती है। चिन्ह होते हैं, कुछ सिम्बॉल्स होते हैं, कॉमा होते हैं, स्पेशल सिम्बॉल जो भी होते हैं। फंक्शन की होती है, फंक्शन की का मतलब होता है एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक आपको देखने को मिलती है। एरो कीज़ की अगर बात करें तो एरो कीज़ चार होती है इस प्रकार की, चार एरो की, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम आप देख सकते हैं, टॉप डाउन, ठीक है। कुछ विशेष प्रकार की की होती है जैसे स्पेशल कीज़ बोलते हैं, कंट्रोल अल्टर जो शिफ्ट होती है, और इसके अलावा विंडोज़ की, ऑप्शन की, ये सभी की जो होती है कुछ विशेष प्रकार की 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 श्रेणी में यहाँ पे आती है। तो चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं।
यदि आप MPPSC और vyapam संबंधी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपको लेकर आया बहुत ही आकर्षक Free Plan. Free Plan के अंतर्गत आपको मिलती है वीकली पाँच सौ ज़्यादा फ्री लाइव क्लासेस और डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे मिलेंगे। और फ्री लाइव क्विज यहाँ पे चलेगी, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। वीकली मॉक मॉक टेस्ट यहाँ पे चलते हैं वो जो कि फ्री है। और करंट अफेयर्स का डेली अभ्यास कराया जाता है, बीस क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, बीस मिनट में आपको आंसर देना होता है। रोजाना सात बजे इसका अभ्यास होता है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और यहाँ पे MPPSC और vyapam संबंधित गोल चूज करके यहाँ पे आपको प्रोमो कोड डालना है SARKAR10। SARKAR10 promo code डालने के बाद ही आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको मिलेगा एक्सक्लूसिव ऑन Unacademy. आप यहाँ पे MP के बेस्ट फैकल्टी से जी के यहाँ पे पढ़ सकते हैं और ये चालू हो चुका है ग्यारह फरवरी से। MPPSC प्रीलिम्स दो हज़ार बीस की चैंपियनशिप यहाँ चल रही है और चैंपियनशिप के अंतर्गत जो स्टूडेंट यहाँ पे टॉप रैंकर रहेंगे, टॉप थ्री रैंकर रहेंगे, उनको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा Unacademy की तरफ से। और अचीवर बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपको MPPSC का संपूर्ण मार्गदर्शन चाहिए तो। यहाँ पे ग्यारह फरवरी से ये क्लासेस शुरू हो चुकी है और डेली यहाँ पे अलग अलग समय पर यहाँ पे क्लासेस चल रही है। इसके साथ यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका बेनिफिट मैं आपको बता दूँ, साठ दिनों का यहाँ पे लाइव क्लास कोर्स यहाँ पे है और लाइव एमसीक्यू की रिवीजन बैच यहाँ पे चल रहा है, रिकॉर्डेड बैच यहाँ पे, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे चलेंगे, पीडीएफ आपको मिलेंगे जो लेक्चर आपको शो किए जाएंगे या आप जो लेक्चर पढ़ेंगे, बेस्ट फैकल्टी के द्वारा यहाँ पे आपको मार्गदर्शन होगा और बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे, बीस हज़ार ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाना होगा और यहाँ पे MPPSC और अपना संबंधित गोल चूज करके प्लस सब्सक्रिप्शन में गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन ऑप्शन में आपको जा करके यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा और अपने प्लान के अनुसार आप अपनी सुविधा के अनुसार इन प्लान को चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे SARKAR10, SARKAR10 promo code डालिए, इससे आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिल सकता है। तो देर किस बात की, डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और लेट्स क्रैक इट.
जो Keyboard है, Keyboard आप देख सकते हैं। देखिए फंक्शन की की मैं बात करूँ, फंक्शन की आपको पता है, देखिए आप देख रहे हैं एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक आपको कंप्लीट रूप से फंक्शन की नज़र आ रही है, ठीक है। उसके बाद स्पेशल की की अगर बात करूँ तो स्पेशल की आपको कौन सी दिख रही है, देखिए स्पेशल की आपको प्रिंट स्क्रीन है, स्क्रॉल लॉक है, ठीक है, पेज ब्रेक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं इंसर्ट है, होम है, page up, page down, end है, डिलीट है, ये सभी क्या है स्पेशल की, यहाँ पे कुछ स्पेशल काम करने का आती है। लॉक कीज होती है, इंडिकेटर्स लाइट इसको बोला जाता है। इंडिकेटर्स लाइट मतलब यहाँ देखिए नम लॉक है, नंबर लॉक मतलब ये जो Keyboard है ये वाला, ये वाले Keyboard को ऑन या ऑफ करने के लिए यहाँ पे यूज़ होता है किसका, नम लॉक का, ठीक है, नम लॉक का यहाँ पे यूज़ होता है। इसके साथ ही आप देखें तो आप नम लॉक के बाद में आपको कैप्स लॉक दिख रही है। कैप्स लॉक का मतलब होता है जो अल्फ़ाबेट दी हैं ए बी सी डी और कुछ जो स्पेशल सिंबल दी हैं, जैसे ए है, अगर हम सिर्फ ए प्रेस करते हैं की तो यहाँ पे आपको स्मॉल ए देखने को मिलेगा, और बी प्रेस करते हैं इस प्रकार का तो आपको स्मॉल बी देखने को मिलेगा। परंतु अगर आप कैप्स लॉक ऑफ ऑन कर देते हो तो कैप्स लॉक ऑन करने के पश्चात आपको जो बी है इस प्रकार का दिखेगा कैपिटल में। तो ये कैप्स लॉक अगर ऑन हो जाता है सभी कैरेक्टर आपके कैपिटल बनेंगे, और कैप्स लॉक ऑफ है तो सभी कैरेक्टर जो है स्मॉल बनेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को मिलती है कैप्स लॉक के माध्यम से। स्क्रॉल लॉक ये वाला जो है देखिए यहाँ पे एक स्क्रॉल लॉक नाम की बटन है, तो ये वाली जो है काम नहीं, मतलब यहाँ पे जो इसको अगर प्रेस करें तो यहाँ पे ये काम मतलब ये लाइट ऑन हो जाता है और स्क्रॉल लॉक यहाँ पे हो जाता है। उसके बाद आपको न्यूमेरिक कीपैड दिख रहा है। न्यूमेरिक कीपैड मतलब यहाँ देखिए नंबर लॉक से संबंधित, यहाँ इसको ऑन करेंगे तो ये वाला ऑन हो जाएगा, मतलब Keyboard चालू, और अगर इसको क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, यानी कि Keyboard ये वाला बंद हो जाएगा। इसको न्यूमेरिक कीपैड बोलते हैं। तो यहाँ जीरो से लेकर नाइन तक बटन्स होती है, प्लस माइनस इंटू डिवाइड होती है, और एक एंटर की होती है और एक नम लॉक होती है, ठीक है। कुछ शॉर्टकट भी होते हैं, जैसे अगर इसको मैं ऑफ कर दूँ नम लॉक को तो यहाँ पे ये काम करने लगा, होम का काम करने लगेगा, पेज अप पेज डाउन का काम करने लगा, एंड का, एरो की की का मतलब एरो की यहाँ पे काम करने लगेगी, अप है, डाउन है, लेफ्ट है, राइट है, ये सभी यहाँ पे काम करने लगेगी अगर नम लॉक ऑफ हो जाता है तो। इसके अलावा एरो कीज आपको नज़र आ रही है, देखिए डायरेक्शन की या कर्सर मूवमेंट की इनको बोला जाता है, टॉप है, बॉटम मतलब टॉप डाउन है, या फिर हम बोल सकते हैं ये लेफ्ट राइट है। ये चार आपको चारों दिशा की एरो की नज़र आ रही है। उसके बाद ये सब सभी आपको नॉर्मल कीज़ देखने मिलेगी, अल्फा न्यूमेरिक की और सारी चीज़ देखिए। न्यूमेरिक की यहाँ पे जीरो से लेकर नाइन तक दिख रहा है, जीरो यहाँ मतलब वन से लेकर नाइन जीरो तक दिख रहा है। कुछ स्पेशल कीज़ भी होती है, जैसे अगर शिफ्ट के साथ अगर हम देखिए शिफ्ट कीज़ आपको दिख रही है। शिफ्ट की एक प्रकार की मॉडिफायर की होती है। मॉडिफायर मतलब किसी भी की के काम को मॉडिफाई करने का काम करती है। शिफ्ट है, कंट्रोल है और अल्टर है, ये तीन की जो होती है मॉडिफायर किसकी की की श्रेणी में आती है। यानी कि अगर हम ओनली यहाँ पे वन दबाएँ तो क्या आ जाएगा, वन, और अगर शिफ्ट के साथ वन दबाए तो एक्सक्लेमेशन चिन्ह यानी विस्मयादि बोधक यहाँ पे आ जाएगा। और उसके बाद सिंपल टू यहाँ प्रेस करें तो टू आ जाएगा, और अगर हम शिफ्ट के साथ प्रेस करें तो यहाँ पे एट द रेट का निशान आपको देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार आप देखिए ऊपर आपको सिंबल दी हैं जो शिफ्ट के साथ आएंगे, और नीचे आपको नंबर से दी हैं जो बिना शिफ्ट के यहाँ पे आ जाएंगे। इसके साथ ही यहाँ पे आप देखिए अंडर स्कोर है, डैश का निशान है, ये सभी जो है शिफ्ट के साथ यहाँ आएंगे। बैक स्पेस की की अगर बात करें तो ये एक एक कैरेक्टर रैप लाइट मतलब जो है हटाने के लिए यूज़ होता लेफ्ट साइड के, और राइट साइड के एक एक कैरेक्टर हटाना तो डिलीट की यहाँ पे यूज़ होती है, ठीक है। इसके अलावा टैब की जो कर्सर है, मतलब एक स्पेस हम देते हैं किसी भी नाम, मतलब जैसे अगर मैं लिख रहा हूँ एस एस डब्ल्यू और साइड में लिख रहा हूँ मैं एजुकेशन, ठीक है, ssw education, बीच में आपको स्पेस दिख रहा है। एक स्पेस देने के लिए हम जो बड़ी की का प्रयोग करते हैं स्पेस की का, पर हमको मल्टीपल स्पेस देना है तो हम किसका प्रयोग करेंगे, टैब की का प्रयोग कर, प्रेस करेंगे या टैब की का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे मल्टीपल स्पेस देने के लिए टैब की। कैप्स लॉक मैंने अभी बता चुका हूँ, शिफ्ट और कंट्रोल और अल्टर जो है मॉडिफाई की होती है, यानी कि शिफ्ट जो है किसी शॉर्टकट का प्रयोग करने के लिए यूज़ होती है, या फिर यहाँ पे आपने जो की के की है उसके काम को बदलने के लिए यूज़ होती है।
यहाँ देखिए कंट्रोल की जो होती है कॉम्बिनेशन की है एक प्रकार की मॉडिफायर की, जो कि यहाँ देखिए कंट्रोल के साथ ए दबाए तो सेलेक्ट ऑल हो जाएगा, यानी कि शॉर्टकट के रूप में इसका प्रयोग होता है। विंडोज़ की स्टार्ट बटन या जो भी विंडोज़ से रिलेटेड काम है उसको करने के लिए यहाँ पर होता है। अल्टर बटन जो होती है मीनू बार एक्टिवेट करने के लिए होती है, स्पेस आपने समझ गए। यहाँ एक ऑप्शन बटन होती है जिसका प्रयोग होता है राइट क्लिक के लिए। जैसे अगर हम mouse की राइट क्लिक प्रेस करते हैं ऑप्शन आता है, तो उसी प्रकार यहाँ से भी हमको ऑप्शन देखने को मिलता है। कंट्रोल की आप देख चुके हैं, शिफ्ट की भी आप देख चुके हैं, एंटर की लाइन को ब्रेक करने के लिए, यानी कि हम कोई लाइन में टाइप कर रहा है और सीधे लाइन से नीचे आना है तो लाइन से नीचे आने के लिए एंटर की प्रेस करते हैं, या फिर किसी डायलॉग बॉक्स में है कहीं और कुछ काम कर रहा है तो वहाँ पर ओके या सबमिट करने के लिए हमें एंटर की का प्रयोग प्रयोग करते हैं। तो ये देखिए एफ वन जो होती है, एफ वन हेल्प के लिए होती है हर जगह, परंतु एफ ट्वेल्व तक की अगर बात करें, एफ ट्वेल्व तक जो है आपको अलग अलग जो एप्लीकेशन है अलग अलग काम वहाँ पे देखने को मिलेंगे, और विभिन्न प्रकार के काम का कलेक्शन जो होता है वो कहलाता है फंक्शन, और फंक्शन का काम करने वाली जो की है उसको फंक्शन कीज बोलते हैं। एस्केप बटन एक स्टेप पीछे आने के लिए होती है। तो ये सारा हमने Keyboard यहाँ पे देखे हैं। अच्छा, Keyboard जो है हम यहाँ पे अगर देखें तो आविष्कार इसका 1806 में हुआ था, सॉरी 1868 में हुआ था। Keyboard का आविष्कार 1868 में हुआ था, क्रिस्टोफर लेथम सोल्स के द्वारा Keyboard का आविष्कार किया गया था। और Keyboard का जो प्रयोग है हमने देखे अभी टेक्स्ट के रूप में किया करते हैं, ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। Keyboard मतलब जो Keyboard है उसके बारे में, ठीक है। तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं, इसकी स्क्रीनशॉट लेकर आप पढ़ सकते हैं Keyboard के बारे में। दूसरी चीज़ अगर बात करें तो यहाँ देखिए जो है कि हमने छः भागों में यहाँ देख लिए, मतलब की जो है कितने प्रकार से हम देख सकते हैं। अच्छा, Keyboard का जो है अगर बात करें यहाँ पे Keyboard, तो यहाँ देखिए Keyboard का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए आपसे तो एक नॉर्मल मतलब पूछा तो नहीं जाएगा पर आपको पता होना चाहिए। जैसे जो की है मतलब जो के है, के का मतलब होता है की, ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक बाय, हाँ यहाँ देखिए यहाँ पे बाय का मतलब होता है येट, और बी का मतलब होता है बोर्ड, ओ का मतलब होता है यहाँ पे, ठीक है, ए का मतलब होता है, मतलब पहले तो ओ आएगा और फिर ए आएगा। ओ का मतलब होता है ऑपरेटिंग, ए का मतलब ए से लेकर जेड, और आर का मतलब होता है रिस्पॉन्स, और डी का मतलब होता है डायरेक्टली, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म आप देख सकते हैं, electronic aid board operating A to Z response directly, यहाँ पे हम देख सकते हैं। अच्छा, लेआउट की दृष्टि से अगर देखें तो लेआउट की दृष्टि से तीन प्रकार के Keyboard आपको देखने को मिलेंगे। कौन कौन से? लेआउट की दृष्टि से आपको तीन प्रकार के Keyboard देखने को मिलेंगे, जिसे बोलते हैं क्वालिटी, एजोरिटी और ड्वार्क, ठीक है। तो हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं क्वालिटी, ठीक है। क्वालिटी हम यूज़ करते हैं क्यू ई आर टी, जो ऊपर वाली लाइन होती है Keyboard की उसको हम बोलते हैं क्वालिटी। और यहाँ पे हम क्वालिटी वाले यूज़ करते हैं। एजोरिटी, ड्वार्क जो है अलग प्रकार के Keyboard यहाँ पे देखने को मिलते हैं जो हमारे इधर जो है यूज़ नहीं आते हैं, ठीक है।
और इसके अलावा Keyboard के जो प्रकार है वो अलग-अलग प्रकार से भी बांटे जा सकते हैं। एक तो नॉर्मल Keyboard होता है, नॉर्मल Keyboard मतलब जो हम साधारणतः देखते हैं, ठीक है। दूसरा होता है तार रहित, तार रहित मतलब वायरलेस Keyboard आता है अभी वर्तमान में, आप देख सकते हैं सेल पर काम करता है, ठीक है। उसके अलावा ऑर्गेनिक Keyboard होता है, तो जो आ, मतलब इंस्ट्रूमेंट बड़े-बड़े जो एडवांस Keyboard है उनमें इनका जो है प्रयोग किया जाता है। चलिए यहाँ कुछ और चीज़ें बात कर लेते हैं, जैसे फंक्शन की हमने देखे, फंक्शन की का मतलब होता है एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक, ठीक है। चलो पहले टाइपिंग की देखते हैं। टाइपिंग की का मतलब यहाँ पर होता है टाइपिंग की जीरो से लेकर वन और दूसरी ए से लेकर जेड, दूसरी चीज़ स्मॉल ए से लेकर जेड। तो ये देखिए स्मॉल ए से लेकर जेड, ए बड़े ए से लेकर जेड और जीरो से लेकर वन। तो ये सभी कंप्लीट रूप से अगर देखें तो इनको अल्फ़ा न्यूमेरिक की बोला जाता है और टाइपिंग करने के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली की इनको बोला जाता है, जिसे बोलते हैं टाइपिंग की, ठीक है। तो इसका नाम ही टाइपिंग की है। दूसरी चीज़ अगर देखें तो आपको इसी के अंतर्गत टैब की देखने को मिलती है। टैब की हमने ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। टैब की मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए टैब की, आप आई होप ये समझ गए होंगे टैब की के बारे में, फिर मैं थोड़ी थोड़ी जानकारी दे देता हूँ। तो टैब की का जो प्रयोग है स्पेस बार की तरह किया जाता है। अगर हमें डॉक जो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है उसमें एक लंबा स्पेस चाहिए या फिर कोई टेबल का फॉर्मेट बनाना है, तीन चार गुना स्पेस चाहिए, तो यहाँ पे इसका प्रयोग हम करते हैं। इसके बाद हमको जो है कैप्स लॉक की हमने देखे थे। कैप्स लॉक की का मतलब होता है, चलिए यहाँ पे मैं Keyboard में दिखाते चलता हूँ, मैं इसको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ टैब की हमने समझ ली मल्टीपल स्पेस के लिए। उसके बाद कैप्स लॉक की क्या होती है, कैप्स लॉक की हमें जो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है उसमें टेक्स्ट को अपर केस यानी कैपिटल में टाइप करना है, तो Keyboard से कैप्स लॉक की जो है बटन को प्रेस करते हैं और एक रेड जो सिग्नल है मतलब एक इंडिकेटर लाइट है इसका जल जाता है और तब सारे जो कैरेक्टर्स है वो यहाँ पे हमको कैपिटल यानी कि अपर केस में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट होती है शिफ्ट की। शिफ्ट की हमने अभी देखे थे ऑलरेडी। हमारे Keyboard की दूसरी लाइन में जो है न्यूमेरिक मतलब एक प्रकार से अगर देखें तो यहाँ देखिए शिफ्ट जो है वो क्या करता है मॉडिफायर की, यानी कि अगर हम इसके साथ में कोई कैरेक्टर को प्रेस करते हैं तो क्या होता है कैपिटल बनेगा, और अगर इसके बगैर प्रेस करते हैं तो हमको स्मॉल देखने को मिलेगा। कंडीशन क्या है, कैप्स लॉक ऑफ होना चाहिए, ठीक है, और कैप्स लॉक ऑन है तो उल्टा काम होगा। उसके बाद स्पेस बार की अगर बात करें तो किसी भी दो शब्दों के बीच में एक कैरेक्टर का यहाँ पे स्पेस देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, स्पेस बार बटन का प्रयोग करते हैं। एंटर की आपने ऑलरेडी यहाँ पे देख चुके हैं। एंटर की का मतलब क्या होता है, जब हम कोई टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को टाइप करते हैं तो एक लाइन टाइप होने के बाद दूसरी लाइन पर आने के लिए इस की का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे अगर बात करें तो mouse पॉइंटर के कर्सर जो है उसको किसी टेक्स्ट के बीच में रखने के लिए एंटर की प्रेस करते हैं, ओके बटन को प्रेस करने के लिए एंटर की प्रेस करते हैं। बैक स्पेस की आप समझ गए, बैक स्पेस की एक एक कैरेक्टर को लेफ्ट साइड से यहाँ पे मतलब जो है लेफ्ट साइड के राइट साइड से लेफ्ट साइड के एक एक कैरेक्टर को हटाने के लिए कंट्रोल की आप समझ गए। यहाँ पे देखिए कंट्रोल की मतलब कॉम्बिनेशन की होती है जो कि किसी शॉर्टकट के काम में प्रयोग करती है। एस्केप की का मतलब होता है एक स्टेप वापस आना, अचानक कोई स्टेप है आगे बढ़ गए हम, उस स्टेप से हमको वापस आना तो हम एस्केप की का प्रयोग करते हैं। जैसे मान लीजिए ओपन का डायलॉग बॉक्स हमने क्लिक किया तो ओपन के डायलॉग बॉक्स को वापस करने के लिए हम एस्केप की का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल की हमने देख ली, अल्टर, विंडोज़ लोगो की, विंडोज़ लोगो की आपको ये दिख रही है, ठीक है। नेविगेशन की इनको बोला जाता है, आ, ये वाली को, और एक पेज अप पेज डाउन और ये सारी चीज़ों को मैं नेविगेशन की यहाँ पे बोला जाता है। इसके बाद जो एंड की, इंसर्ट की सभी इसके अंतर्गत आती है। डिलीट की की अगर बात करें तो एक एक कैरेक्टर को यहाँ पे या तो कोई फाइल को डिलीट करना है या फिर डॉक्यूमेंट में चले जाए तो राइट साइड से एक एक कैरेक्टर को यहाँ पे हटाने के लिए जो है देखिए बैक स्पेस के उल्टा काम करती है। उसके अलावा इंडिकेटर लाइट की हमने देख ली है, तीन होती है, नम लॉक है, कैप्स लॉक है और स्क्रॉल लॉक यहाँ देखने को मिलती है। साथ में न्यूमेरिक कीपैड के बारे में देखें जिसके अंतर्गत आपको विभिन्न प्रकार के बटन मिलती है, जीरो से लेकर नाइन तक, और plus minus into divide, enter key, num lock और डॉट का निशान देखने को मिलता है। तो ये कंप्लीट रूप से हम देखिए यहाँ पे जो है जो Keyboard है, Keyboard के बारे में यहाँ पे जाना है। I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। तो आप जो है यहाँ पे देखिए Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप Android application Sarkar study waves education play store से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। उसमें आपको सारा मटेरियल जो है फ्री में अवेलेबल मिलेगा, सीक्वेंस में मिलेगा, तो आप उसको भी यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद जो है अदर जो Input Device है जिसके अंतर्गत हम mouse और अन्य चीज़ें देखेंगे वो हम नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं कंप्यूटर की अन्य Input Device. जैसे कि हम Input Device के बारे में बात कर रहे थे, कंप्यूटर में जिस डिवाइसेस के माध्यम से इनपुट दिया जाता है या फिर निर्देश दिए जाते हैं यूज़र के माध्यम से, यूज़र के द्वारा, वो कहलाती है कंप्यूटर की Input Device. जिसके अंतर्गत हमने जो है Keyboard के बारे में यहाँ पे विस्तार से जाना है। और कुछ अन्य की अन्य जो Input Device की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा mouse देखने को मिलेगा, उसके बाद फिंगरप्रिंट Scanner देखने को मिलेगा। देखिए आई Scanner है, बार कोड रीडर है, ग्राफिक्स पेन टैबलेट है, ठीक है। ये देखिए ट्रैक बॉल mouse ही mouse है, पहले समय का mouse है ये, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको Scanner देखने, ओ एम आर सीट देखने को मिलेगी, Scanner देखने को मिलेगा, टच स्क्रीन है, Joystick है, माइक्रोफोन है, ए टी एम है, ये सभी आपको कुछ अदर Input Device के रूप में यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, mouse की। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले mouse के बारे में। तो mouse कुछ इस प्रकार आपको दिखता है, हालांकि ये वायर वाला भी हो सकता है, बिना वायर यानी कि वायरलेस भी हो सकता है, दोनों प्रकार के अभी वर्तमान में चलन में है, ठीक है। वायरलेस वाले में आपको सेल का प्रयोग करना पड़ता है और एक रिसीवर होता है, सिग्नल रिसीवर, तो वो आपको पीसी में अटैच करना पड़ता है। तो वर्तमान समय में mouse जो है सर्वाधिक यहाँ पे अब इसको जो है सबसे पहले चलन जो है जी यू आई में आया, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में। जब ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस यानी कि कंप्यूटर में जब ग्राफिक्स पर काम होने लगा, यानी कि पहले क्या चलता था C U I, character user interface, only यहाँ पे Keyboard का यूज़ होता था। परंतु जब सी यू आई के स्थान पर क्या आया, जी यू आई, जी यू आई मतलब आपको विंडोज़ देखने को मिलता है। तो विंडोज़ जब से आया तब से यहाँ पे mouse का प्रयोग यहाँ पे देखने को मिलने लगा है। तो mouse एक प्रकार की पॉइंटिंग Input Device है, पॉइंटर Input Device है, जिसका हम प्रयोग जो है क्लिक करके यहाँ काम कराने के लिए करते हैं। यहाँ देखिए चित्र पर क्लिक करके, मतलब इसमें बटन्स होती है, एक तो लेफ्ट बटन होती है, एक राइट बटन होती है और एक स्क्रॉल बटन होती है। लेफ्ट और राइट बटन जो है क्या करती है, क्लिक करने का काम करती है, और स्क्रॉल बटन आपको घुमाने का, यानी कि व्हील होता है, एक चक्का होता है, वो घूमता है, ठीक है। तो ये जो है कंप्लीट रूप से पीसी को नियंत्रित करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं पॉइंट करके। mouse में देखिए तीन बटन हमने देख लिए जो कि पॉइंटर को यहाँ पे मैनेज करने का काम करती है। एक बॉल होती है, मतलब पहले पहले बॉल हुआ करती थी नीचे जिसको ज़मीन पर घसटाते थे तो mouse का पॉइंटर जो है इधर उधर मूव होता था। तो यहाँ पे हम mouse के बारे में देख सकते हैं। mouse के कार्य अगर देखें तो mouse का कार्य जो होता है, देखिए यहाँ देख सकते हैं mouse का जो कार्य होता है क्लिक करने के लिए हम कर सकते हैं, यानी कि लेफ्ट और राइट क्लिक करने के लिए। डबल क्लिक मतलब किसी काम जैसे फोल्डर है उसको डबल क्लिक करें तो यहाँ पे डबल क्लिक के द्वारा इसको खोला जा सकता है। राइट क्लिक के माध्यम से राइट क्लिक के ऑप्शन यहाँ पे देखने लगते हैं, जो शॉर्टकट ऑप्शन होते हैं। ड्रैगिंग यानी किसी चीज़ को पकड़ के एक स्थान पर छोड़ना। स्क्रॉलिंग मतलब जो mouse का जो गोल बटन है उसकी सहायता से हम जो है स्क्रॉल कर सकते हैं। तो ये mouse के कुछ इंपॉर्टेंट कार्य यहाँ देख सकते हैं। अब mouse के प्रकार की अगर बात करें तो mouse के प्रकार तीन प्रकार के देखने को मिलते हैं। तो देखिए तीन प्रकार कौन कौन से, एक तो मैकेनिकल mouse होता है, एक होता है ऑप्टिकल mouse होता है और एक कार्डलेस mouse होता है। तो देखिए मैकेनिकल mouse आपको ये देखने को मिलेंगे जिसमें आपको देखिए जिसमें बॉल हुआ करती थी हाँ, पुराने समय में, ठीक है, लगभग यहाँ पर 2008 की अगर बात करें 2009 की, तो उस समय भी ये mouse आया करते थे, परंतु अभी वर्तमान में इनका चलन बंद हो चुका है क्योंकि उनकी अपेक्षा ज़्यादा जो रिलायबल है ये आपको देखने को मिलेंगे ये वाले, ठीक है, एफिशिएंट। तो यहाँ देखिए एक बॉल हुआ करती थी, अगर इस बॉल को घुमाते थे तो mouse का जो पॉइंटर है, इस प्रकार का जो पॉइंटर है वो आपको स्क्रीन पर मूव होता हुआ नजर आता था और क्लिक करने का मेथड वही था। दूसरे mouse आपको देखने मिलेंगे ऑप्टिकल mouse, और ऑप्टिकल mouse की अगर बात करें यहाँ पे तो ये देखिए इस प्रकार के देखिए मतलब यहाँ पे लेंस बॉल की जगह क्या आ गया, एक लाइट आ गया जो ज़मीन पर फेंकेगा और उसकी सहायता से अगर मूव कराएंगे तो यहाँ पे आपको जो है mouse का जो पॉइंटर है वो आपको एक इधर उधर मूव होता हुआ नजर आएगा। तो ये कहलाते हैं ऑप्टिकल mouse, जिसमें भी आपको देखिए तीन बटन्स देखने को मिलेगी, यानी कि एक लेफ्ट होती है, एक राइट होती है और एक स्क्रॉल होती है। तो ये mouse होता है। दूसरा नेक्स्ट होता है कॉर्डलेस, यानी कि जिसे वायरलेस mouse भी बोलते हैं, जिसमें इस प्रकार का रिसीवर आता है, ठीक है, इसमें सेल का भी बैटरी का प्रयोग किया जाता है और ये जो है पीसी में यूएसबी में यहाँ पे अटैच किया जाता है। तो इस प्रकार यहाँ तार रहित mouse आपको देख सकते हैं या वायरलेस mouse, तीन प्रकार के यहाँ mouse हमने देखे। तो mouse के कार्य हमने देख लिए, mouse क्या है उसके बारे में हमने देख लिया यहाँ पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट Input Device जिसका नाम है Joystick. Joystick देखिए एक प्रकार से गाड़ी के गियर की तरह आप तो दिख रहा है, गियर की तरह, और ख़ास करके वीडियो गेम अगर खेला जाता है कंप्यूटर में तो उसके लिए यहाँ पे यूज़ होता है। काफ़ी सारे फंक्शंस आपको देखने को मिलेंगे, देखिए बटन्स देखने को मिलेंगे, यहाँ पे फंक्शंस देखने को मिलेंगे, स्पीड बढ़ाने घटाने सारी चीज़ यहाँ देखने को मिलेगी जो गेम खेलने से संबंधित है चीज़ें, ठीक है। तो यह भी एक प्रकार की Input Device है, वीडियो गेम खेलने के काम आती है, ठीक है। इसका प्रयोग बच्चों द्वारा प्राय कंप्यूटर में गेम खेलने के लिए किया जाता है क्योंकि बच्चों को कंप्यूटर सिखाने का आसान तरीका है। वैसे कंप्यूटर के सारे खेल जो है Keyboard द्वारा खेले जा सकते हैं, परंतु उससे तेज़ गति से ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से अगर खेलना है तो हम किसका प्रयोग करते हैं, Joystick का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है। उसके बाद आप देखें यहाँ पे आपको ट्रैक बॉल देखने को मिलेगी।
ट्रैक बॉल को अगर देखें, देखिए ट्रैक बॉल को अगर उल्टा कर दिया जाए तो जो है मतलब ट्रैक बॉल जो mouse है, mouse को अगर उल्टा कर दिया जाए, कौन सा था, मैकेनिकल mouse, तो वहाँ पे अगर देखें तो ये ट्रैक बॉल बन जाती है। दूसरी चीज़, लैपटॉप में आपको टच पैड दिखता है, टच पैड भी एक ट्रैक बॉल का उदाहरण है, हालांकि वो फ्लैट कर दिया गया है और वहाँ पे आपको अलग मेथड का प्रयोग करना पड़ता है, तो वो भी इसी प्रकार से यहाँ काम करता है टच पैड भी। तो ट्रैक बॉल एक प्रकार का पॉइंटिंग Input Device है जो कि mouse की तरह ही कार्य करता है और इसमें उभरी हुई गेंद होती है। देखिए उभरी हुई यहाँ पे एक बॉल दिख रही है और अपनी उंगली से इसको घुमाना पड़ता है। स्क्रीन पर पॉइंटर को घुमाने के लिए अंगूठे से इस बॉल को यहाँ पे इधर उधर मूव कराना पड़ता है ताकि पॉइंटर इधर उधर जा सके। खास करके अगर देखें तो इसका प्रयोग लैपटॉप में किया जाता है और मोबाइल में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो ट्रैक बॉल का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, लैपटॉप और मोबाइल में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट होते हैं लाइट पेन। लाइट पेन का मतलब क्या होता है, देखिए हम पीसी के अंतर्गत जो है इस प्रकार से व्यवस्था हो जाती है कि पीसी के अंतर्गत कुछ भी चीज़ें हाईलाइट कर सकते हैं, कुछ भी चीज़ें लिख सकते हैं। किसके माध्यम से, इस लाइट पेन के माध्यम से, जो पीसी में कनेक्ट होता है यूएसबी से, और यहाँ पे हम जो है सेंसर का रूप में इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए लाइट पेन का प्रयोग जो है कंप्यूटर स्क्रीन पर कोई चित्र, ग्राफिक्स या फिर जो भी चीज़ है उसको संवेदनशील, मतलब संवेदनशील तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। लाइट पेन का प्रयोग ऑब्जेक्ट के चयन के लिए किया जाता है, जैसे mouse का प्रयोग, मतलब mouse से अच्छा इसका प्रयोग किया जाता है। लाइट पेन की सहायता से बनाया गया कोई भी ग्राफिक्स पर जो है संग्रह, मतलब कोई भी ग्राफ कंप्यूटर ग्राफिक्स कंप्यूटर पर संग्रहित किया जा सकता है, आवश्यकता अनुसार उसमें सुधार भी किया जा सकता है। इसके अलावा टच स्क्रीन की अगर बात करूँ मैं तो टच स्क्रीन भी एक प्रकार की Input Device, हालांकि आउटपुट डिवाइस के रूप में भी यहाँ यूज़ होती है। तो दोनों ही चीज़ अब देखें, देखिए क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ काम हो रहा है और आउटपुट भी वहीं दिख रहा है। तो टच स्क्रीन जो है एक प्रकार की Input Device है, इसमें एक प्रकार का डिस्प्ले होता है जिसकी सहायता से यूज़र जो है किसी पॉइंटिंग डिवाइस की सहायता से अपनी या उसकी अंदर जो भी सेंसर्स होते हैं उससे अपनी उंगलियों से उसको मैनेज कर लेता है। किसी यूज़र को कंप्यूटर की बहुत अधिक जानकारी ना हो तो भी इसे सरलता से यूज़ कर सकता है। और टच स्क्रीन का प्रयोग आजकल जो है रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट, अस्पताल, इसके अलावा शॉपिंग मॉल है, एटीएम है, इन सभी जगह आपको टच स्क्रीन से संबंधित चीज़ें देखने को मिलेगी हर जगह यूज़र की इन्फॉर्मेशन के लिए। फिर नेक्स्ट एक और Input Device होती है जिसका नाम है Scanner. Scanner जो है जैसे आपको हार्ड कॉपी देखने मिलेगी, हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, Scanner का प्रयोग किया जाता है। मतलब कोई पिक्चर है, कोई भी आपको ग्राफिक्स देखने मिलेगी, उसको इसके अंदर रख दिया जाता है और उसको कंप्यूटर में स्कैन करके ला दिया जाता है किसी सॉफ्टवेयर के माध्यम से। तो ये जो एक प्रकार की Input Device है, मतलब कोई हार्ड कॉपी है उसको सॉफ्ट कॉपी में बदलने के लिए यहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है। फिर होता है फिंगरप्रिंट Scanner. ठीक है, फिंगरप्रिंट Scanner मतलब आप देखिए मल्टीपल वाला, यानी कि पूरी पांचों के पांचों उंगलियां यहाँ पे, चार उंगलियां यहाँ पे स्कैन कर ली जाती है। ठीक है, खास करके ये Scanner आपको देखने मिलेगा जैसे आरटीओ में देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा आप देखें तो आपको जैसे आधार कार्ड आपको बनवाना है या फिर कोई अन्य काम है उसके लिए यहाँ पे इस प्रकार का Scanner देखने को मिलेगा, फिंगरप्रिंट Scanner.
दूसरी चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये वाला जो है फिंगरप्रिंट Scanner, ये भी आपको देखने मिलेगा। bank में देख सकते हैं आप, एक एक फिंगर आपका यूज़ करते हैं और आप जो है इसका इसको एक्सेस कर लिया जाता है, ठीक है, bank से पैसे निकालने, जमा करने, इन सभी चीज़ों के लिए। इसके अलावा एक और होता है जिसे हम बोलते हैं आई Scanner, रेटिना Scanner इसको बोला जाता है, ठीक है। इससे रेटिना का स्कैन किया जाता है, दोनों आंखों वाला है। और यहाँ पे देखिए ये फेस Scanner आप देख सकते हैं, जिसकी सहायता से फेस, मतलब ये बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ होता है। आई Scanner आधार कार्ड में भी आपका जो है इस प्रकार का यूज़ होता है जब आधार कार्ड आपका क्रिएट होता है। इसके साथ ही नेक्स्ट अगर देखें तो हमको बार कोड रीडर देखने को मिलेगा। इस प्रकार का कोड आपको देखने को मिलता होगा कोई भी प्रोडक्ट में। तो जब कंपनी अपने प्रोडक्ट को बनाती तो इस प्रकार का सीरियल या नंबर जो है एक लाइन लाइन के रूप में यहाँ पे लिख देती हैं, तो जिसको रीड करने का काम इस प्रकार की डिवाइस का किया जाता है। तो ये बार कोड रीडर कहलाता है, ये ओ बी सी आर इसको बोलते हैं, ठीक है। कोई कंपनी के प्रोडक्ट है उसको, उसके में जो भी कोड है उसको पढ़ने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ताकि इससे संबंधित सूचनाओं को आसानी से एक्सेस किया जा सके। इसके बाद ओ एम आर सीट आपको नज़र आती है। हाँ, तो ओ एम आर सीट को रीड करने के लिए ओ एम आर यूज़ होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर, जो कि इस प्रकार से आपको दिखता है और ये सीट आप देख सकते हैं। इस प्रकार से आप चार गोले में से एक गोला काला करेंगे और उस गोले को मतलब जो सीट है इसके अंदर डाला जाता है और प्रकाश की जो तीव्रता उसको मापा जाता है। जहाँ प्रकाश की तीव्रता कम होगी वहाँ पर उसको सही मान लिया जाता है। तो ओ एम आर इस फॉर्मेट में यहाँ पर काम करता है, ठीक है। उसके बाद ओ सी आर होता है। ओ सी आर मतलब कंप्यूटर में एक फॉर्मेट पहले से बना होता है और यूज़र के द्वारा जो भी टाइप किया गया उससे उसका मिलान करता है। ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर ये जो है और सही गलत की यहाँ पे पहचान करता है, ठीक है। इसके साथ ही हम देखें तो एक एम आई सी आर होता है, magnetic ink character reader reader इसको बोला जाता है। चेक आपने देखा ही होगा, चेक के अंदर आप देखिए इस प्रकार के नंबर आपको लिखे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एम आई सी आर नज़र आ रहा है। तो ये जो है चेक और डी डी में लिखे गए कोड जो है मैग्नेटिक इंक के माध्यम से लिखे जाते हैं, उनको यहाँ पे रीड करने का काम करता है कौन, एम आई सी आर, M मैग्नेटिक मतलब जो है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर इसको बोला जाता है। इसके बाद एक और होता है A T M. A T M मतलब ऑटोमेटिक टेलर मशीन इसको बोला जाता है। मतलब ये जो है एक प्रकार के स्वचालित यानी कि ऑटोमेटिक चलने वाला एक मशीन माना जाता है। जैसे अलग-अलग जगह आप देख सकते हैं, bank में, शॉपिंग मॉल में, रेलवे स्टेशन में, हवाई अड्डे, बस स्टैंड और अन्य कोई जगह जहाँ पे आपको ज़्यादातर भीड़ का सामना करना पड़ता है तो वहाँ पे आपको एटीएम की व्यवस्था देखने मिलती है। तो ये जो है bank में हमको पैसा ना निकालना पड़े उसके लिए यहाँ पर सुविधा होती है। यूज़र अपने जो एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड, उसको यहाँ पे इंसर्ट करके यहाँ से पैसे को विड्रॉ कर सकता है, जैसे bank से करता है। तो एटीएम की सहायता से जो है पैसे जमा भी कर सकते हैं, बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं और एटीएम की सुविधा जो है 24 घंटे यहाँ पर उपलब्ध होती है यूज़र के लिए। हालांकि अभी कोरोना लगा तब से जो है कुछ bank के द्वारा इसको जो है बंद कर दिया जाता है, ठीक है, रात के समय में। उसके बाद एक होता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन का मतलब होता है कंप्यूटर में वॉइस इनपुट अगर देना है तो इसका प्रयोग किया जाता है। माइक्रोफोन अलग-अलग वैरायटी में आते हैं। देखिए इस प्रकार टेबल माइक्रोफोन देखते हैं, जो म्यूज़िक वाला देख सकते हैं, और यहाँ देखिए ये वाला माइक्रोफोन फ़ोन में आप देख सकते हैं, रेडियो में, ठीक है। इसके साथ ही आप देखें तो इसमें आप देख सकते हैं वायरलेस वाला माइक्रोफोन देख सकते हैं। ये देखिए ईयरफोन और माइक्रोफोन दोनों इनबिल्ट वाला देख सकते हैं। तो ये अलग-अलग श्रेणी में आता है। ये वायर कॉलर माइक भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे वॉइस इनपुट अगर देना है किसमें, कंप्यूटर में, तो हम माइक्रोफोन का यूज़ करते हैं। इसके साथ ही हम देखें तो हमको ग्राफिक्स टैबलेट देखने को मिलता है। ग्राफिक्स टैबलेट मतलब होता है जैसे अभी मेरे पास है तो इसमें इसका मैं यूज़ करता हूँ। तो यहाँ देखिए ग्राफिक्स टैबलेट, ये आपको कंप्लीट रूप से ग्राफिक्स टैबलेट दिख रहा है। यहाँ पे पेन भी है, तो ये पेन जो है सेंसर की सहायता से काम करता है। जो भी हम यहाँ लिखते हैं, जैसे हम यहाँ कंप्यूटर लिख रहे हैं इसके इमेज में, तो वो कंप्यूटर कहाँ देखे, कंप्यूटर मॉनिटर स्क्रीन पर, यानी कि जो लैपटॉप है कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको नज़र आएगा। जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ क्या, ये देखिए मैंने एस एस डब्ल्यू अभी ग्राफिक्स टैबलेट में लिखा, तो आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो आप आसानी से इसमें जो है नोट्स बना सकते हैं या फिर कोई भी पीपीटी में काम करके यहाँ पे दिखा सकते हैं। तो ये हो गया कंप्लीट यहाँ पे जो है ग्राफिक्स टैबलेट, मतलब एक प्रकार से हमने जो है इनपुट डिवाइसेस के बारे में जाने। एक बार हम देख लेते हैं हमने कौन कौन सी इनपुट डिवाइस के बारे में यहाँ पे कंप्लीट रूप से देख लिया। तो चलिए पीछे चलते हैं। हमने बात करे थे mouse से, तो देखिए कंप्यूटर की जो कम, सारी इनपुट डिवाइसेस है उनके बारे में यहाँ देखें तो हमने सबसे पहले mouse के बारे में देखें। mouse एक प्रकार की पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जिसमें तीन प्रकार की बटन होती है और तीन तरीके के mouse हुआ करते थे। ठीक है, इनके कार्य हमने देखे, पांच प्रकार के कार्य हैं और अलग-अलग प्रकार के भी कार्य यहाँ देख लेते हैं, परंतु ये बेसिक रूप से आपको पांच प्रकार के कार्य देखने को मिलेंगे। तीन mouse है, मैकेनिकल mouse, ऑप्टिकल mouse और कॉर्डलेस mouse, वायरलेस mouse जिनको बोला जाता है। Joystick हमने देखे वीडियो गेम खेलने के लिए, ट्रैक बॉल यहाँ पर मुख्यतः लैपटॉप में इसका यूज़ होता है। उसके बाद लाइट पेन, सेंसी मतलब जो संवेदनशील कलम है एक प्रकार की, कंप्यूटर में कोई भी काम को आसानी से करने के लिए। टच स्क्रीन भी, अगर ज़्यादा नॉलेज भी नहीं यूज़र को तो आसानी से इसमें काम कर सकता है। Scanner की अगर बात करें तो Scanner क्या करता है, Scanner यहाँ पे देखिए हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में बदलने का काम करता है। फिंगरप्रिंट, हमारे फिंगरप्रिंट जो भी बायोमेट्रिक है उसको स्कैन करने के लिए, साथ में आई Scanner भी यहाँ पे यूज़ होता है। का बार कोड रीडर प्रोडक्ट को रीड करने के लिए, ठीक है, प्रोडक्ट के जो कोड है। ओ एम आर जो चार ऑप्शन वाली सीट है उसको मतलब यहाँ पे स्कैन करने के लिए। O C R optical character reader है, M I C R check और डी डी को यहाँ पे रीड करने के लिए यूज़ होता है। ए टी एम आपने देख लिए, उसके बाद माइक्रोफोन देख लिए। तो I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। आप Telegram चैनल Join कर सकते हैं, Discussion Group भी आप Join कर सकते हैं। इसके बाद का जो टॉपिक है जिसमें हम देखेंगे आउटपुट डिवाइस, तो आउटपुट डिवाइस के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं।
यदि आप MPPSC और vyapam संबंधी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपको लेकर आया बहुत ही आकर्षक Free Plan. Free plan के अंतर्गत आपको मिलती है वीकली पाँच सौ ज़्यादा Free Live classes और डाउट क्लियरिंग सेशन भी यहाँ पे मिलेंगे। और Free Live quiz यहाँ पे चलेगी, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराए जाएंगे। वीकली मॉक मॉक टेस्ट यहाँ पे चलते हैं वो जो कि फ्री है। और करंट अफेयर्स का डेली अभ्यास कराया जाता है, बीस क्वेश्चन यहाँ पे होते हैं, बीस मिनट का आपको आंसर देना होता है। रोजाना सात बजे इसका अभ्यास होता है। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और यहाँ पे MPPSC और vyapam संबंधित गोल चूज करके यहाँ पे आपको प्रोमो कोड डालना है SARKAR10। SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद ही आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको मिलेगा एक्सक्लूसिव ऑन Unacademy. आप यहाँ पे MP के बेस्ट फैकल्टी से जी के यहाँ पे पढ़ सकते हैं और ये चालू हो चुका है ग्यारह फरवरी से। MPPSC प्रीलिम्स 2020 की चैंपियनशिप यहाँ चल रही है और चैंपियनशिप के अंतर्गत जो स्टूडेंट यहाँ पे टॉप रैंकर रहेंगे, टॉप थ्री रैंकर रहेंगे, उनको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा Unacademy की तरफ से। और अचीवर बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपको MPPSC का संपूर्ण मार्गदर्शन चाहिए तो। यहाँ पे ग्यारह फरवरी से ये क्लासेस शुरू हो चुकी है और डेली यहाँ पे अलग अलग समय पर यहाँ पे क्लासेस चल रही है। इसके साथ यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इसका बेनिफिट मैं आपको बता दूँ, साठ दिनों का यहाँ पे लाइव क्लास कोर्स यहाँ पे है और लाइव एमसीक्यू की रिवीजन बैच यहाँ पे चल रहा है, रिकॉर्डेड बैच यहाँ पे, लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे चलेंगे, पीडीएफ आपको मिलेंगे जो लेक्चर आपको शो किए जाएंगे या आप जो लेक्चर पढ़ेंगे, बेस्ट फैकल्टी के द्वारा यहाँ पे आपको मार्गदर्शन होगा और बीस से ज़्यादा मॉक टेस्ट यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे, बीस हज़ार ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस कराए जाएंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप में जाना होगा और यहाँ पे MPPSC और संबंधित गोल चूज करके प्लस सब्सक्रिप्शन में गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन ऑप्शन में आपको जा करके यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखेगा और अपने प्लान के अनुसार आप अपनी सुविधा के अनुसार इन प्लान को चूज कर सकते हैं। और यहाँ पे sarkar10, sarkar10 प्रोमो कोड डालिए, इससे आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट यहाँ पे मिल सकता है। तो देर किस बात की, डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और लेट्स क्रैक इट.